तो कैसे हो दोस्तों, आज तुम्हारा js tutorial में स्वागत है, जो कि बिगनर्स के लिए है। पार्ट थ्री है ये वाला, जहाँ पे हम जो सीखने वाले हैं ना, वो होगा javascript स्टेटमेंट्स। तो एक computer program is a list of instruction to be executed by a computer. तो एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो होता है ना, एक लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है, जो कि एग्जीक्यूट किया जा सकता है कंप्यूटर द्वारा। तो एग्जीक्यूटेबल फॉर्मेट जो होता है उसी को हम इंस्ट्रक्शंस बोलते हैं। programming लैंग्वेजेस में इन्हीं programming इंस्ट्रक्शंस को हम स्टेटमेंट्स बोलते हैं। तो programming लैंग्वेजेस में इन्हीं programming इंस्ट्रक्शंस को हम स्टेटमेंट्स बोलते हैं। javascript प्रोग्राम जो है ना, लिस्ट ऑफ programming स्टेटमेंट्स होता है। बहुत सारे programming स्टेटमेंट मिला के ही javascript के प्रोग्राम्स बनते हैं। तो अगर मैं तुमको इन सारे स्टेटमेंट्स को रिमूव कर देते हैं हम, अब हम एक एग्जांपल लेते हैं जिसमें हम जो डेटा टाइप रख रहा हूँ, तुम कंफ्यूज मत होना, मैं तुम्हें सब पढ़ाऊँगा। तो वैर डेटा टाइप रख रहा हूँ जिसमें मैं थ्री वेरिएबल्स को क्या कर रहा हूँ, इनिशियलाइज कर रहा हूँ, एक्स वाई जेड। एक्स में स्टोर कर दे रहा हूँ ट्वेंटी थ्री, वाई में स्टोर कर दे रहा हूँ थर्टी थ्री, जेड में एक्स प्लस वाई कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो एक्स यहाँ पे प्लस कर देता हूँ मैं, प्लस वाई कर देता हूँ स्पेस देकर, ठीक है। तो ये सारे जो है ना, ये स्टेटमेंट वन है। ऐसे जो हम करेंगे बाकी सारे जो है ना, इसको हम कॉपी पेस्ट कर देते हैं बाकी सारे के लिए, वहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, यहाँ पे भी पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे भी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इसको हम स्टेटमेंट टू कर देते हैं, टू कर देते हैं, इसको हम स्टेटमेंट थ्री कर देते हैं, इसको हम स्टेटमेंट फोर कर देते हैं। तो ये सारे जो है ना, ये सारे एग्जीक्यूटेबल हैं जो कि सेमी कॉलन से एंड हो रहे हैं, तो एंड ऑफ स्टेटमेंट्स हैं। ये तीसरा स्टेटमेंट है, ये चौथा स्टेटमेंट है। तो सारे जो है ना, जो सेमी कॉलन से एंड हो रहे हैं वो एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट है। तो सेमी कॉलन से एंड हो रहा है, पहला देखो सेमी कॉलन से एंड हो रहा था, ये फर्स्ट स्टेटमेंट है। सेकंड वाला जो ये फर्स्ट स्टेटमेंट कहला रहा है, सेकंड वाला जो हम देख रहे हैं एक्स जो कि इनिशियलाइज कर दिया था मैंने, स्टोर किया वैल्यू, तो सेमी कॉलन से एंड हो रहा है, तो ये भी एक एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम है या इंस्ट्रक्शन है। तो ये थर्ड स्टेटमेंट, इसमें वाई का वैल्यू मैंने असाइन किया है, और ये फोर्थ स्टेटमेंट है जिसमें मैंने रिजल्ट को स्टोर किया है। तो यही सब था स्टेटमेंट के बारे में। अगर तुम चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन भी ले सकते हो। Bye bye.